हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? मैं रिया राठौड़ एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करती हूँ UP Exams Wallah YouTube channel पर। और जैसे कि आप सभी को पता है कि हम लोगों का एक बहुत प्यारा सा और छोटा सा सेशन होता है जो कि हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बड़ा महत्वपूर्ण होता है। और आज का हमारा जो टॉपिक है वो है तीन कानूनों में जो बदलाव हुए हैं उनसे रिलेटेड। आज तारीख हो चुकी है 1 जुलाई 2024 और 1 जुलाई 2024 मध्य रात्रि से ये तीनों कानून जो है वो लागू हो गए हैं। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है कि पहले के जो कानून थे, ऐसा बोला है कि ये अंग्रेजों के ज़माने के जो है कानून थे और अब इनको जो है वो चेंज किया गया है। तो अगर हम बात करते हैं आईपीसी 1860, तो आईपीसी 1860 का स्थान किसने ले लिया है? आईपीसी 1860 इसको किसने रिप्लेस किया है? भारतीय न्याय संहिता 2023 ने। अगर हम सीआरपीसी की बात करेंगे 1973, इसको किसने रिप्लेस किया है? तो भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता 2023। और अगर हम इंडियन एविडेंस एक्ट 1872 की बात करेंगे तो बच्चे इसको रिप्लेस किया है भारतीय साक्ष्य संहिता 2023। यानी कि अगर हम बात करते हैं तो बेटा आईपीसी 1860, सीआरपीसी 1973 और इंडियन एविडेंस, इंडियन एविडेंस एक्ट 1872। जो यूपी एसआई वाले बच्चे होंगे उन्होंने तो ये चीज़ें रट रखी होगी क्योंकि उन्हें तो ये चीज़ें पता है, लेकिन अब उनके लिए भी चीज़ें यहाँ पर हो गई है कि उन्हें अब ये चीज़ें जो है वो नए से शुरू करनी होगी, यानी नए से सीखनी होगी। बाकी अगर आपने अभी तक टेलीग्राम ग्रुप को नहीं ज्वाइन किया है तो प्लीज़ आप इसको क्या कीजिएगा, आप इसको जो है वो ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा। कभी भी आपके दिमाग में एक प्रश्न जो है वो आना चाहिए कि कोई भी जो बिल होता है ना वो विधेयक है ना, कोई भी बिल या विधेयक जो है ये कानून कैसे बनता है? कोई भी बिल या विधेयक, कोई भी, कोई भी बिल या विधेयक, कोई भी बिल या विधेयक, कोई भी बिल या विधेयक ये कानून कैसे बनता है? कानून कैसे बनता है? कानून कैसे बनता है? मतलब कि लॉ कैसे बनता है, कोई भी बिल कह लीजिए या कोई भी विधेयक कह लीजिए, कह लीजिए। देखो सबसे पहले किसी भी चीज़ के लिए क्या लाया जाता है? प्रस्ताव लाया जाता है, प्रस्ताव। और जब प्रस्ताव लाया जाता है इसको पारित किया जाता है किसके द्वारा? कैबिनेट के द्वारा, ठीक है। अब कैबिनेट एक बार इसको क्या कर लेती है, देख लेती है। इसके बाद इसे प्रस्तुत किया जाता है लोकसभा या राज्यसभा में, लोकसभा, लोकसभा या राज्यसभा में, लोकसभा या राज्यसभा में प्रस्तुत किया जाता है, प्रस्तुत किया जाता है। उसके बाद लोकसभा या फिर अगर मैं बात करूं तो दोनों सदनों से इसको क्या किया जाता है, दोनों सदनों से इसको पास कर दिया जाता है। उसके बाद क्या किया जाएगा तो बेटा इसको राष्ट्रपति के पास भेजा जाता है और राष्ट्रपति जब इस पर अपना साइन कर देते हैं या सिग्नेचर कर देते हैं, राष्ट्रपति अगर इस पर हस्ताक्षर कर देंगे तो ये क्या बन जाएगा, ये कानून बन जाएगा। अभी आगे चल करके आप इन चीज़ों को देखोगे।
डन है। अगर राष्ट्रपति ने साइन कर दिए तो ये आपका क्या बन जाएगा, ये आपका कानून बन जाएगा। यहाँ पर अगर हम बात करते हैं तो नए आपराधिक कानूनों को लोकसभा ने 20 दिसंबर को और राज्यसभा ने 21 दिसंबर को पास कर दिया था। लेकिन अगर हम राष्ट्रपति की बात करेंगे तो राष्ट्रपति ने 25 दिसंबर को इसे क्या कर दी, अपनी मंजूरी जो है वो प्रदान कर दी। तो 20 और 21 दिसंबर और इसके अलावा 25 दिसंबर भी आपने क्या रखना है, याद रखना है। बेटा देखो, इसको पेश 2023 में किया गया था, इसीलिए हम 2023 पढ़ रहे हैं। हालांकि ये लागू 2024 में हुआ है, लेकिन पेश 2023 में हुआ, इसीलिए आप इसको 2023 पढ़ेंगे। पहले अगर हम बात करते हैं आईपीसी 1860 तो इसमें 511 सेक्शन हुआ करते थे, यानी कि 511 धाराएं, और अब इसमें कितने सेक्शन कर दिए गए हैं, 358 सेक्शन इसमें कर दिए गए हैं। आपराधिक प्रक्रिया संहिता यानी जब हम सीआरपीसी 1898 की बात करेंगे या सीआरपीसी 1973 की अगर आप बात करोगे तो बेटा इसमें कितने सेक्शन थे, तो 484 सेक्शन थे, और अब कितने हो गए हैं, तो अब हो गई हैं 531 सेक्शन। वहीं अगर आप इंडियन एविडेंस एक्ट की बात करोगे या भारतीय साक्ष्य अधिनियम की बात करोगे तो इसमें कितने सेक्शन हो, मतलब इसमें कितने प्रावधान हो गए हैं अब 170, 170 और पहले 167 इसमें प्रावधान थे। हालांकि इसमें कुछ बड़े चेंजेस जो हैं वो किए गए हैं। पहले आप एफआईआर करवाने जाते थे, अब आप ई एफआईआर करवा सकते हैं। मॉब लिंचिंग के लिए पहले कुछ ही सज़ा का प्रावधान था, अब अगर आप मॉब लिंचिंग के केस में पकड़े जाते हैं तो या तो आजीवन कारावास है या फिर डेथ सेंटेंस की सज़ा का प्रावधान यहाँ पर किया गया है। 18 साल से कम उम्र की बालिका के साथ, या हम ये कह सकते हैं अगर नाबालिग के साथ दुष्कर्म, रेप आदि होता है तो उसके लिए आजीवन कारावास की सज़ा का प्रावधान किया गया है या मृत्युदंड की सज़ा का प्रावधान किया गया है। तो ज़रा ध्यान देंगे, तीन दिनों के अंदर दर्ज करनी होगी एफआईआर, मतलब तीन दिन के अंदर अंदर एफआईआर दर्ज करने होंगे। भारतीय न्याय संहिता में आईपीसी की धाराओं की संख्या 511 से घटा करके कितनी कर दी गई है, 358 कर दी गई है। आप सोचेंगे ऐसा क्यों, तो बहुत सारे सेक्शंस ऐसे थे जो ओवरलैप हो रहे थे। ओवरलैप का मतलब कि सिमिलर आप लोगों को सेक्शन जो है वो देखने को मिलेंगे, जिसको पढ़ करके या अगर आपको कोई समझाए तो उसमें आपको भी कंफ्यूजन हो सकती है। तो जो ओवरलैप हो रहे थे उन्हें एक साथ मर्ज कर दिया गया है। तो भारतीय न्याय संहिता में आईपीसी की धाराओं की संख्या 511 से घटा करके 358 कर दी गई है। ओवरलैपिंग धाराओं का विलय और भाषा का सरलीकरण यहाँ पर किया गया है। त्वरित न्याय वितरण को यहाँ पर लाया गया है, यानी कि अगर हम बात करेंगे तो फास्टर जस्टिस डिलीवरी, जिसमें मुकदमे के पूरा होने के 45 दिनों के भीतर निर्णय देना और पहली सुनवाई के 60 दिनों के भीतर आरोप तय करना शामिल है। महिलाओं और बच्चों के खिलाफ अपराधों से संवेदनशील तरीके से निपटना, अगर महिलाओं के साथ या बच्चों के साथ किसी तरीके का कोई क्राइम हुआ है तो पहले उन्हें पूरे विश्वास में लेना कि आप हमारी आ, मतलब कस्टडी में या आप पूरे तरीके से सेफ हैं, तो बहुत संवेदनशील तरीके से उनके साथ पेश आना है।
इसके अलावा अगर हम बात करते हैं तो महिला अधिकारी महिला अधिकारियों द्वारा पीड़ितों के बयान दर्ज करना और तेजी से मेडिकल रिपोर्ट तैयार करना शामिल है। डन। इसके बाद जीरो एफआईआर, कानूनी कार्यवाही शुरू करने में होने वाली देरी को खत्म करने के लिए लोगों को अधिकार क्षेत्र की परवाह किए बिना किसी भी पुलिस स्टेशन में एफआईआर दर्ज करने की अनुमति देना। अगर मान लेते हैं आप, आपके साथ क्राइम कहीं और हुआ है, है ना, और व्यक्ति अगर आपके पास जो है वो अपनी कंप्लेन लेकर के आता है, चाहे वो वाला एरिया आपके अधिकार क्षेत्र में नहीं भी आता है, तब भी आपने क्या करनी है, आपने एफआईआर लिखवानी है। यानी कि व्यक्ति के नियरेस्ट जो भी पुलिस स्टेशन पड़ेगा या जो भी थाना पड़ेगा वो वहाँ पे अपनी कंप्लेन जो है वो करवा सकता है, है ना। बाकी आपका पुलिस स्टेशन अगर उनके अधिकार क्षेत्र में नहीं आता है तब भी आपको कार्रवाई करनी होगी। पुलिस शिकायतों का ऑनलाइन पंजीकरण और समन की इलेक्ट्रॉनिक सेवा जो है वो प्रदान करी जाएगी। आप ऑनलाइन भी शिकायत दर्ज कर सकते हो, जैसे मैंने आपसे कहा ना ई एफ I R, ठीक है। इसके अलावा आ, समन की इलेक्ट्रॉनिक सेवा, पहले क्या होता था, समन व्यक्ति के घर भेजा जाता था, कई बार ऐसा होता था व्यक्ति को मिलता भी था नहीं भी मिलता था। अब आप क्या कर सकते हैं, आप ऑनलाइन भेज सकते हैं तो डेफिनेटली व्यक्ति को मिलेगा ही मिलेगा, है ना, कि आपको इस तारीख को यहाँ पर जो है वो पेश होना है या आपको यहाँ पर उपस्थित होना है। इसके बाद है शादी का झूठा वादा, नाबालिगों के साथ सामूहिक बलात्कार और भीड़ द्वारा हत्या जैसे उभरते अपराधों से निपटने के लिए नए प्रावधान किए गए हैं। पहली बार आतंकवाद की परिभाषा, जिसमें देश की आर्थिक सुरक्षा को शामिल करने के लिए दायरा बढ़ाया गया है। जांच को मजबूत करने के लिए सभी जघन्य अपराधों के लिए अपराध स्थलों की अनिवार्य वीडियोग्राफी, अगर कहीं पर कोई क्राइम हुआ है और अगर आप वहां जाते हैं इन्वेस्टिगेशन के लिए तो वहां की वीडियोग्राफी आपके पास होना कंपलसरी है। समन इलेक्ट्रॉनिक रूप से भेजे जा सकते हैं, जिसमें कानूनी प्रक्रियाओं में तेजी आएगी, कागजी कार्रवाई कम होगी और सभी संबंधित पक्षों के बीच कुशल संचार सुनिश्चित होगा। दो नए कानून पुलिस हिरासत की अधिकतम अवधि को पंद्रह दिनों से बढ़ा करके साठ से नब्बे दिन कर देते हैं, जिसमें पुलिस की ज्यादतियों और जबरन सबूत पेश करने का जोखिम बढ़ जाता है, ऐसा विपक्ष का कहना है, है ना। हमेशा चीज़ें एक पक्ष में होती हैं और दूसरा विपक्ष में होती हैं। तो विपक्ष ने कहा है कि आप जो नए कानून लाए हैं, जिसमें अगर मैं बात करूं तो पहले क्या होता था ना कि पुलिस कस्टडी में कितने दिनों के लिए रखा जाता था, तो पंद्रह दिन के लिए। अब जो नए कानून आए हैं इसमें कहा है कि आप पुलिस कस्टडी में कितने दिन के लिए रख सकते हैं, तो साठ से नब्बे दिन के लिए पुलिस कस्टडी में रखना है। तो विपक्ष ने कहा है कि भाई ज़्यादतियों और जबरन सबूत पेश करने का जोखिम इससे क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। धोखाधड़ी या ठगी का अपराध चार सौ बीस में नहीं बल्कि धारा तीन सौ सोलह के तहत आएगा। पहले होता था ना कि हम ठगी के लिए क्या पढ़ते थे, तो हम ठगी के लिए पढ़ते थे चार सौ बीस, चार सौ बीस, चार सौ बीस। तो अब ये सेक्शन जो है वो क्या कर दिया गया है, तीन सौ सोलह कर दिया गया है। बाकी नए कानूनों के तहत राजद्रोह को देशद्रोह कहा जाएगा। एक बार वापस से सेक्शंस को पढ़ करके डिटेल में भी इसके ऊपर जो है वो सेशन एक बार मैं आप लोगों के लिए लेकर के आऊँगी। डन है। बाकी कैसा लगा आप ज़रूर बताइएगा। एक छोटा सा प्रश्न आप सबके लिए होमवर्क का कि सबसे पहले ये जो बिल है या ये जो विधेयक है बच्चे, इसको सदन में पेश करने वाले व्यक्ति का नाम क्या है, यानी इसको सदन में जो है वो किसने पेश किया। बाकी मुलाकात करते हैं सुबह सात बजे करंट अफेयर के सेशन में। Thank you so much, bye bye, best of luck.